शनिवार को 90 प्रतीशत तक जलने की वजह से उसकी मौत हो गई, लड़की पर उसके बॉइफ्रेंड और उसकी मा ने कथेत तौर पर आग लगाई थी ये घटना दक्षनी तिरिपुरा के शंतिर बजार में शुकरवार को घटित होई पुलिस का कहना है कि लड़की का आरूपी के परोशियों ने बचाया और उसे जीबी पंत अस्पताल में भरती कराया उन्होंने बताया कि बॉइफ्रेंड ने लड़की को पिछले दो महीनों से फिरौती के लिए बंदी बना कर रखा हुआ था जैसे कि लड़की की मौत की खबर फैली अस्पताल के बाहर लोग की भीड़े खटा हो गए और उन्होंने आरूपी लड़के और उसकी माँ पर हमला किया लड़की के परिवार ने आरूप लगाया है कि आरूपी जिसकी पहचान अजे रुद्रपाल के तोर पर हुई है उसने लड़की की रिहाई के लिए 50,000 रुपए की मांग की लेकिन वो शुक्रवार तक केवल 17,000 रुपए ही दे पाए जिससे अजे नाराज हो गया और उससे लड़की पर आग लगा दी दश्रेतिरपुरा की पुलिस अधिकशक जल सिंग मीरा ने कहा है कि मामले में मुख्य आरूपी अजे को अस्पताल से गिरफतार कर लिया गया है और बाद में शंतिर बजार पुलिस स्टेशन लाया गया है लड़की पर शुकरवार शाम को आग लगाई गई जाट जारी है पुलिस का कहना है कि लड़की सोशल मीडिया के जरिये आरूपी से मिली थी वो दिवाली के बाद उसके साथ भाग गई थी जब उसे शादी के लिए प्रपोस किया था उसके बाद आरूपी ने फिरौदी के लिए कथित तोर पर उसे बंदी बना लिया और अपने दोस्तों के साथ सामोहिक दुशकर्म किया पीडिता की माँ का कहना है कि उन्होंने लड़की के गायब होने के बाद पुलिस से शिकायत की थी जब आरूपी ने पैसुफ की माँ की तो उन्होंने पुलिस से मदद दिली लेकिन उन्हें कोई मदद नहीं मिली लड़की की माँ ने आरोप लगाया कि शुकरवार की रात को उन्होंने अजे की माँ को चंदरपूर आईएस बीटी पर 17,000 रुपे दिये लेकिन वो इससे खुश नहीं हुई और चेतावनी दी कि यदि पूरी राशी नहीं मिली तो लड़की वापस नहीं मिलेगी इसी बीच हमें उन्सका पता मिल गया और हम उस तक पहुचने वाले थे हमें सुबा जानकारी मिली कि उस पर आग लगा दी गई है और वो अस्पताल में भरती है